नमस्कार, Apka Akhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। कभी-कभी जीवन में होता है, व्यक्तियों के जीवन में भी होता है, संगठनों के जीवन में भी होता है और राष्ट्र के जीवन में भी होता है। एक छोटी सी गलती जो है उसका पछतावा बहुत लंबे समय तक होता है। क्या उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले जिन्ना का मुद्दा उठाकर AkhileshYadav ने वो गलती कर दी है? लग ऐसा ही रहा। अब उसका पछतावा उन्हें कब तक होगा, कितना होगा, ये सब तो चुनाव नतीजा आने के बाद पता चलेगा, लेकिन उसके संकेत मिल रहे हैं। संकेत जब मैं ये कह रहा हूँ कि आप देखिए कि जिन्ना की तारीफ़ करके कौन-कौन से लोग, ख़ास तौर से अब बहुत पुराने इतिहास में अतीत में नहीं जाते हैं, भारतीय जनता पार्टी की ही बात कर लेते हैं, लाल कृष्ण आडवाणी जो जिन्ना की मज़ार पे गए और उनके बारे में अच्छी बातें लिखी है, उनको सेकुलर बताया और लौट कर आए, तो उन्हीं की पार्टी के उन नेताओं ने जिनको उन्होंने उंगली पकड़कर चलना सिखाया था, उनके खिलाफ अभियान शुरू किया। पार्टी के पार्लियामेंट्री बोर्ड में उनके खिलाफ निंदा प्रस्ताव पास हुआ। उसके बाद उनको आखिरकार अध्यक्ष पद छोड़ना पड़ा। और उसके बाद क्या हुआ आप सबको मालूम है कि उनका राजनीतिक जीवन, जिस पार्टी को खड़ा करने में इतना बड़ा योगदान था, उस पार्टी में हाशिए पर चले गए। आज भीष्म पितामह होते पार्टी के, वो शायद 2014 में सरकार आने के बाद जब 2017 में राष्ट्रपति बनाने का मौका आया तो राष्ट्रपति हो सकते थे, उपराष्ट्रपति हो सकते थे, नहीं हो पाए। दूसरा जसवंत सिंह, जिन्होंने 1977 में जनता पार्टी से आए, उसके बाद जब अलग पार्टी हुई जनता पार्टी से और जन, भारतीय जनता पार्टी बनी, तब से लगातार बीजेपी के साथ रहे, महत्वपूर्ण पदों पर रहे, सीसीएस के मेंबर रहे, विदेश मंत्री रहे, रक्षा मंत्री रहे, पार्टी के उपाध्यक्ष रहे, महामंत्री रहे, प्रवक्ता रहे। ये सब पदों पर रहने के बावजूद उन्होंने एक किताब लिखी जिसमें जिन्ना की प्रशंसा की, बचाव किया और उनको पार्टी से निकाल दिया गया। तो ये जिन्ना के प्रशंसकों का ये हश्र क्यों हुआ बीजेपी में? क्योंकि बीजेपी को मालूम था कि इसका चुनावी नुकसान कितना बड़ा होने वाला है। क्यों इस देश के लोग कभी जिन्ना को एक हीरो के रूप में या जिन्ना के प्रति किसी भी तरह की सहानुभूति को बर्दाश्त नहीं करेंगे, पसंद नहीं करेंगे, इसलिए किया। तो इसके बावजूद आप देखिए कि AkhileshYadav को जिसने भी सलाह दी हो, उन्होंने जिन्ना की तारीफ़ की और एक ही सांस में गांधी, नेहरू और पटेल के साथ जिन्ना का नाम लिया और उनको बताया कि उनकी देश की आज़ादी के आंदोलन में उनका भी बड़ा योगदान रहा है।
तो अब उसके बाद से क्या हुआ, बीजेपी हमलावर हुई। बाकी पार्टियाँ जो वैसे सेकुलरिज्म के नाम पर, धर्मनिरपेक्षता के नाम पर समाजवादी पार्टी के बचाव में खड़ी होती थीं, उनको थोड़ा हिचकिचाहट हुई। हालाँकि किसी ने विरोध नहीं किया समाजवादी पार्टी का, लेकिन बचाव करने के लिए उस तरह से आक्रामक रूप से भी सामने नहीं आए। उसका असर ये हुआ। तीसरा, अब अब जिस तरह से बीजेपी ने इसको राष्ट्रवाद के मुद्दे से जोड़ने का फैसला किया है और उसमें राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ कूद पड़ा है, उससे आपको अंदाज़ा लगेगा कि AkhileshYadav की ये जो गलती है उन्हें कितनी भारी पड़ने वाली है। 19 November झांसी की रानी की जन्म जयंती है। उस दिन से 19 November से 16 दिसंबर, जिस दिन भारतीय सेनाओं की विजय हुई थी 1971 में, बांग्लादेश बना था, पाकिस्तान की सेना ने सरेंडर किया था, वो विजय दिवस, उस दिन तक ये इस बीच के की अवधि में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ उत्तर प्रदेश के हर जिले में और ब्लॉक लेवल तक राष्ट्रवाद की अलख जगाएगा। प्रभात फेरी निकाली जाएगी, वंदे मातरम का गायन होगा, सभाएँ होंगी, सेमिनार होंगे, लोगों को बताया जाएगा, अपने शहीदों को याद दिलाया जाएगा। जो भी देश के लिए शहीद हुए हैं, जिन्होंने देश के लिए कुर्बानी दी है, उनके बारे में बताया जाएगा और राष्ट्रवाद से जोड़ने की नई पीढ़ी को कोशिश की जाएगी। जो लोग जुड़े हैं उन, उनको फिर से और उस और मजबूती से जोड़ने की कोशिश की जाएगी। इसमें कुछ भी नकारात्मक नहीं है जिसका विरोध बीजेपी के विरोधी दल कर सकें। सामाजिक स्तर पर इस समय जो देश में माहौल है उसमें राष्ट्रवाद की बात करने पर उस तरह का प्रतिरोध, उस तरह का उस तरह का विरोध सामने नहीं आता जो कुछ साल पहले तक आता था। तो ये एक पक्ष में बात है। दूसरा, 19 November को ही प्रधानमंत्री NarendraModi झांसी से एक, एक नई शुरुआत कर रहे हैं। उनका बड़ा कार्यक्रम है। झा-, झांसी में जो है स्वदेश निर्मित एक लाइट हेलीकॉप्टर को सेना को सौंपेंगे। तो इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि बीजेपी ने जो AkhileshYadav ने बोला, जो कहा और जिस पर वो कायम रहे, अगर वो उससे पीछे हट जाते तो शायद उनके, उनके लिए बचाव का रास्ता होता या उनको उतना नुकसान नहीं उठाना पड़ता, वो उस पर कायम रहे। उसके बाद उनके सहयोगी दल के नेता ओम प्रकाश राजभर ने जो बात कह दी, इन सबको मिलाकर समाजवादी पार्टी के खिलाफ एक माहौल बनाने की कोशिश अब बीजेपी और आरएसएस मिलकर उत्तर प्रदेश में करेंगे। और इसलिए ये आरोप चिपकेगा, इसलिए भी केवल जिन्ना की बात नहीं है। 2012 में सत्ता में आने के बाद, मुख्यमंत्री बनने के बाद AkhileshYadav ने जिस तरह से आतंकवाद के आरोपियों के खिलाफ, बॉम्ब ब्लास्ट के आरोपियों के खिलाफ मुकदमे वापस लेने की कोशिश की, भरपूर कोशिश की, अगर अदालत बीच में ना आती तो मुकदमे वापस हो जाते। उसने उसके अलावा समय-समय पर ऐसे तत्वों के समर्थन में बयान, उसके अलावा अभी तालिबान, अभी अफगानिस्तान में तालिबान जो कुछ कर रहा है उसके समर्थन में समाजवादी पार्टी के बड़े नेताओं का बयान, ये सब मिलाकर माहौल बनाते हैं कि समाजवादी पार्टी देश के शहीदों का अपमान कर रही है जिन्ना की प्रशंसा करके। जिन लोगों ने अपनी जान की आहुति दी, जिन लो-, जो लोग, जो सेना के लोग अपनी जान की कुर्बानी देकर देश की रक्षा करते हैं, जो निर्दोष लोगों को मारने वाले आतंकवादी हैं, उनका समर्थन करती है, सेना का नहीं। सेना की सर्जिकल स्ट्राइक हो और चाहे एयर स्ट्राइक हो, हो बालाकोट की, दोनों का समाजवादी पार्टी ने दोनों की आलोचना की थी, सवाल उठाए थे। तो राष्ट्रवाद एक ऐसा मुद्दा है, विकासवाद से राष्ट्रवाद, ये, ये बीजेपी की नई थीम है उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव की, जिसमें बीजेपी विकास के साथ-साथ जो प्रधानमंत्री ने पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का अभी उद्घाटन किया है, उसमें भी आपको ये दोनों तत्व नजर आएंगे। प्रधानमंत्री का एयरफोर्स के सी वन थर्टी हैरियर विमान से उतरना, वो मालवाहक जहाज है, आज तक कोई प्रधानमंत्री मालवाहक जहाज में नहीं बैठा है, उसमें आना और वहाँ जो एयर शो हुआ टचडाउन का, वो दिखाना लोगों के मन में राष्ट्रवाद, देश की सुरक्षा, इन सब भावनाओं का एक संदेश जाता है जो प्रधानमंत्री ने देने की कोशिश की। केवल पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की नहीं बात की, उसके जरिए पूर्वांचल एक्सप्रेस हो या बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे जो बन रहा है या गंगा एक्सप्रेसवे जो बनने वाला है, और तमाम राज्य सरकार की योजनाएं हैं, केंद्र सरकार की योजनाएं हैं। दरअसल प्रधानमंत्री NarendraModi ने पिछले सात साल में एक एस्पिरेशनल क्लास तैयार किया है। जो गरीब वर्ग है वो उसमें अति पिछड़े भी आते हैं, उसमें, अ, स-, सवर्णों में जो गरीब हैं वो भी आते हैं, उसमें दलित वर्ग भी है, उसमें मुसलमानों का गरीब तबका भी है।
कोई भेदभाव नहीं किया गया। इन सबको सरकारी योजनाओं का भरपूर और पारदर्शी तरीके से फ़ायदा पहुंचाया गया। ये ठीक है, मुसलमान बीजेपी को वोट नहीं देंगे, लेकिन जो बात बाकी जातियाँ हैं, वर्ग हैं, उनमें एक ये भावना तैयार हुई है कि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि उन्होंने वो जाति भूल गए और जाति से कोई मतलब नहीं, कि अगर बीजेपी को वोट देने की बात हो, मोदी की को वोट देने की बात हो, तो वो अपनी जातीय अस्मिता को कुछ समय के लिए अलग रखकर वोट दे सकते हैं। वो इसलिए वोट दे सकते हैं कि उनके जीवन में सकारात्मक परिवर्तन आ रहा है, बदलाव आ रहा है। तो ये जो क्लास है, ये ये जो बीजेपी से जुड़ा है मोदी के कारण, उनकी उनकी नीतियों कार्यक्रमों के कारण, वो मैंने पहले भी एक बार कहा था, इसको YogiAdityanath ने, जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने और मजबूत किया है, पक्का किया है। One district one one product, ये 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 कोई उद्योगपतियों के लिए चलाया गया कार्यक्रम नहीं था। हर जिले में जो जो कलाकार हैं, चाहे वो किसी भी विधा के हों, उन, उन उनकी जो जो हुनरमंद हैं, जो कारीगर हैं, उनको एक प्लेटफॉर्म देना, उनको हर तरह की मदद देना, आर्थिक मदद, उनको जो औजार चाहिए, दूसरी चीज़ें जो चाहिए उसकी मदद, और उनको बाज़ार उपलब्ध कराना, उसकी वजह से उत्तर प्रदेश का निर्यात बढ़ा है। तो ये सब चीज़ें जो हैं, और मैं दोहराऊंगा नहीं, केंद्र सरकार की जो योजनाएं हैं बाकी जिनसे लोगों को फ़ायदा हुआ है, घर से लेकर शौचालय और उज्ज्वला योजना तक तमाम योजनाएं हैं, उसमें किसान सम्मान निधि भी है, इन सब के कारण एक अलग तरह का मतदाता वर्ग तैयार किया है बीजेपी ने। उसमें जब राष्ट्रवाद जुड़ता है तो उसकी ताकत और बढ़ जाती है, और राष्ट्रवाद के जुड़ने से जो जातीय अस्मिता की राजनीति है वो और कमज़ोर पड़ती है। दो चीज़ें उसे कमज़ोर करती हैं, बल्कि तीन चीज़ें। एक, ये जो महत्वाकांक्षा का जो जो ये दौर चलाया है NarendraModi ने, वो। दूसरा धर्म, तीसरा राष्ट्रवाद। तीनों जब मिलते हैं तो एक अलग तरह का कॉम्बिनेशन बनता है, एक अलग तरह के मतदाता समूह का निर्माण होता है, जिसकी नज़र में बीजेपी के अलावा कोई विकल्प नहीं होता है। यही कारण है कि 2014, 2017, 2019 में भारतीय जनता पार्टी की बड़ी जीत हुई उत्तर प्रदेश में। यही कारण है कि इस मतदाता वर्ग ने अभी तक बीजेपी को छोड़ा नहीं है और छोड़ने का कोई संकेत भी नहीं दिया है। चाहे समाजवादी पार्टी हो, चाहे बहुजन समाज पार्टी हो, चाहे कांग्रेस हो, चाहे आरएलडी हो, चारों पार्टियों में से किसी किसी पार्टी ने कोशिश भी ज़्यादा नहीं की और ये हुआ भी नहीं है कि उनके साथ कोई नया सामाजिक वर्ग जुड़े, चाहे वो जाति के आधार पर हो, धर्म के आधार पर हो या फिर किसी और उनके काम के आधार पर हो, बल्कि उनके काम के कारण लोग दूर ज़्यादा हो रहे हैं नज़दीक आने की बजाय। तो उत्तर प्रदेश का चुनाव आप देखते रहिए, जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है समय, ज़्यादा जो है रुचिकर होता जा रहा है, ज़्यादा राजनीतिक दृष्टि से जो लोग राजनीतिक अध्ययन करना चाहते हैं चुनाव का, उनकी दृष्टि से बहुआयामी होता जा रहा है, उसके आयाम नए नए आयाम जुड़ते जा रहे हैं। ये जो आरएसएस शुरू करने जा रहा है, निश्चित रूप से इसका बीजेपी को अगले विधानसभा चुनाव में बड़ा फ़ायदा होने वाला है। और ये मौका दिया है बीजेपी को AkhileshYadav ने अपने एक बयान से। और हो सकता है कि 2022 के चुनाव के नतीजे जब आएँ तो अगर AkhileshYadav को सबसे ज़्यादा अफसोस होगा तो अपने इस एक बयान पर। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलते हैं किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार। आपको याद दिला दें कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।